हेलो दोस्तों, जितने भी छात्र मैट्रिक के और 2023 के बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, उनसे पहले यहाँ पे दोस्तों प्रथम शाब्दिक परीक्षा फर्स्ट टर्मिनल एग्जामिनेशन लिया जा रहा है। जितने भी छात्र इसमें देने वाले हैं एग्जाम दोस्तों, उन सभी छात्र एवं छात्राओं के लिए सोशल साइंस का यहाँ पे हम लोग पूरा आंसर की देने वाले हैं। जितने भी ऑब्जेक्टिव, साथ में सब्जेक्टिव, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सभी बताऊंगा दोस्तों। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है ना। <clears throat> जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों से यहाँ पे पूछे जा रहे हैं वो सारे के सारे हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। और यही सेम टू सेम क्वेश्चंस रहने वाले हैं दोस्तों, वायरल हो चुका है ये सारे प्रश्न, ठीक है, सारे क्वेश्चंस यही रहने वाले हैं। तो आप लोग इस प्रश्न को शुरू से लेकर अंत तक जरूर याद कर लेना सारे, ठीक है ना। तो चलिए, और इसको दोस्तों डाउनलोड करने का मैं आप लोगों को लिंक बता दूंगा कहाँ से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने मोबाइल पर। एक बार पढ़ लो दोस्तों क्वेश्चंस को और सारे याद कर दो, ठीक है ना। चलिए, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहाँ पे पूछा हुआ, और ये आप लोगों को एग्जाम्स में सेम टू सेम क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देखिए इसी तरह के आप लोगों को प्रथम पेज पे रहेगा, फर्स्ट टर्मिनल एग्जामिनेशन 2022-23 लिखा हुआ रहेगा, क्लास टेंथ सोशल साइंस, पूर्णांक 80, समय 2 घंटे 45 मिनट, और ये कुछ निर्देश दिए रहेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों इसका आंसर पूरा का पूरा यहाँ पे सही सही, ठीक है ना, यही आप लोगों को याद करके जाना है। और इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे डालूंगा दोस्तों, लास्ट में मैं बताऊंगा कहां से आप लोग को डाउनलोड करना है। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, वहां पे आप लोग को क्लिक करके सारे क्वेश्चंस को अपने मोबाइल पे भी पढ़ सकते हो और डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। कहा गया है कि किसने कहा था जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाती है। पहला क्वेश्चन यही है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेटरनिक के द्वारा ये कहा गया था नेपोलियन के लिए, ठीक है ना। मेटरनिक के द्वारा कहा गया था नेपोलियन के लिए ये चीज़, तो ये आप लोगों को याद रखना, ऑप्शन नंबर सी के साथ चलना है। दूसरा है कि फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी के समय वहाँ किस राजवंश का शासन था। तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में आप लोग को पता होगा कि फ्रांस की क्रांति हुई थी, उस समय दोस्तों वहाँ किस वंश का राज, किस राजवंश का शासन था, तो बुर्बो राजवंश का था। ऑप्शन नंबर डी जो है ये यही सही हो जाएगी, बुर्बो राजवंश। अगला है कि नेपोलियन बोनापार्ट किस वर्ष फ्रांस का सम्राट बना था, तो 1804 ईस्वी में बना था दोस्तों, फ्रांस का सम्राट राजगद्दी मिला था इनको, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एक एक प्रश्न यहाँ पे पूछा हुआ है, सारे आप लोग को याद करते चलते जाना है, ठीक है ना। अगला है कि यूरोपीय सभ्यता का पालना किस देश को कहा जाता है, तो यूरोपीय सभ्यता का पालना ग्रीस को कहा जाता है दोस्तों, यूनान को। ऑप्शन नंबर बी के साथ चलेंगे। पाँच नंबर है कि 1830 ईस्वी की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ। देखिए 1830 ईस्वी की क्रांति के बाद फ्रांस में जो <clears throat> शासन स्थापित हुआ दोस्तों, उसको हम लोग संवैधानिक राजतंत्र शासन बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी के साथ चलेंगे, ठीक है ना। अगला है कि यंग इटली की स्थापना का संबंध किससे है। <clears throat> तो यंग इटली की संबंध जो है दोस्तों, यंग इटली की स्थापना का जो संबंध है वो मेजनी से है दोस्तों, इटली है ना, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चलेंगे। अगला है दोस्तों यहाँ पे कि राष्ट्रवाद की संकल्पना का संबंध किस फ्रांसीसी दार्शनिक से है, तो यहाँ पे इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों सात नंबर का, ठीक है, या फिर आप लोग खोज लेना। आठ नंबर है कि वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसे माना जाता है? तो वैज्ञानिक समाजवाद का जनक जो है कार्ल मार्क्स को माना जाता है। और ये आप लोगों को ध्यान में रखना है दोस्तों, टोटल आप लोगों को यहाँ पे फोर्टी एट क्वेश्चंस रहेंगे जिसमें आप लोग को चालीस का ही जवाब देना है, ठीक है ना। तो आठ क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जो एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, तो उसको छोड़ देना है आप लोग को जो नहीं बनता है, ठीक है ना। <clears throat> अगला है दोस्तों कि सोवियत संघ में लाल सेना का गठन किसने किया था? तो सोवियत संघ में जो लाल सेना का गठन किया ट्रॉट्स्की ने किया था। अगला है दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट करते हैं ताकि आप लोग याद रख सको फटाफट, ठीक ना। लेनिन के ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि 1918 किस देश के साथ की गई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जर्मनी के साथ। अंकोरवाट मंदिर किस देश में अवस्थित है दोस्तों? तो कंबोडिया में स्थित है। अगला है कि वियतनाम में कोलोन किसे कहा जाता था? तो फ्रांसीसी नागरिकों को कोलोन के नाम से जाना जाता था। अगला है दोस्तों कि संसाधन हुआ नहीं करते बना करते, यह कथन किसका है? तो यह कथन है महात्मा गांधी जी का। इनमें कौन अजैव संसाधन है? तो अजैव यहाँ पे जल हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी। अगला है दोस्तों कि इनमें से कौन अनवीकरणीय संसाधन है? इनमें से कौन अनवीकरणीय संसाधन है? तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका कौन सा, इनमें से सभी। अगला है कि विश्व में प्रतिवर्ष किस दिन पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? तो पाँच जून को। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो में, ठीक है ना। अठारह नंबर है कि मिट्टी किस प्रकार का संसाधन है? तो मिट्टी जो है दोस्तों ये नवीकरणीय संसाधन हो जाएगा आपका। अगला है कि भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान पाए जाते हैं? तो फोर्टी थ्री परसेंट पे यहाँ पे पाए जाते हैं। अगला है यहाँ पे बीस नंबर, कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी वाहित मिट्टी है? मतलब जो जल के द्वारा, नदी के द्वारा बहाया गया है, मिट्टी लाया गया है, ठीक है ना, उसको हम लोग जलोढ़ मिट्टी के नाम से जानते हैं, ऑप्शन नंबर सी। पंजाब में भूमि ह्रास का प्रमुख कारण क्या है? तो वहाँ पे सघन कृषि होता है ना दोस्तों, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ चलेंगे। भूमि ह्रास का प्रमुख कारण क्या है? अगला है दोस्तों कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना जो है दोस्तों वो सतलज नदी पर है पंजाब में, ठीक है ना। अगला है किस नदी प्रणाली का जल सबसे अधिक उपयोग में आता है? तो गंगा नदी का। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो भारत के असम राज्य में अवस्थित है दोस्तों। अगला है दोस्तों यहाँ पे कि भारत के किस राज्य में वनों से ढके भूभाग का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो इसका नाम है दोस्तों मध्य प्रदेश। अगला है कि भारत का पहला जीव आरक्षण क्षेत्र कहाँ पर है? तो भारत का पहला जीव आरक्षण क्षेत्र जो है वो नीलगिरी कहलाता है। अगला है ट्वेंटी सेवन नंबर की हेमेटाइट किस खन-, हेमेटाइट खनिज किससे संबंधित है? तो हेमेटाइट खनिज जो है दोस्तों ये आपका लोहा से संबंधित है। अगला है यहाँ पे कि आर्थिक विकास की माप के लिए सबसे उपयुक्त सूचकांक कौन है? तो आर्थिक विकास की माप के लिए प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे अधिक उपयुक्त है। अगला है उनतीस नंबर कि पशुपालन का संबंध किस अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? तो प्राथमिक क्षेत्र से है।
अगला है तीस नंबर कि अमेरिका में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था प्रचलित है? तो अमेरिका में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है दोस्तों। अगला है कि भारत के किस, भारत के प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं दोस्तों आप ही लोगों के लिए, ताकि आप लोग फटाफट सारे क्वेश्चंस को देख सके, ठीक है ना। और भी काफ़ी सारे सब्जेक्ट का लेकर आने वाला हूं दोस्तों आंसर की, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना, ताकि हम लोग जैसी न्यू वीडियो लेकर आऊँगा नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। अगला है दोस्तों कि भारत में नहीं, यहाँ पे है, इसका तो हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। अगला है कि जमशेदपुर में लोहा एवं इस्पात के कारखाने की स्थापना जमशेद जी टाटा जी के द्वारा का किया गया था उन्नीस सौ सात ईस्वी में, ठीक है ना। अगला है कि निम्नलिखित में से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है दोस्तों यहाँ पे भारत में है। अगला है कि भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो दादा भाई नौरोजी जी के द्वारा लगाया गया था दोस्तों भारत राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले। अगला है मैं आप लोग को बताऊंगा यहाँ पे दोस्तों सब्जेक्टिव प्रश्न भी, ठीक है ना। मुद्रा का प्राचीनतम रूप क्या है? तो तांबा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? तो शिवहर की हो जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा देश सामाजिक विभेद के कारण विखंडन का उदाहरण? तो युगोस्लाविया जो है दोस्तों वो सामाजिक विभेद के कारण विखंडन हो गया था। प्राचीन काल में जाति प्रथा का आधार था, तो प्राचीन काल में जाति प्रथा का आधार कई कारणों से हो जाता है। धर्म तो आजकल हो गया दोस्तों, जाति प्रथा पहले भी था, ठीक है ना। जाति प्रथा का आधार यहाँ पे कर्म, रंग, लिंग, तो ये धर्म हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। अगला है दोस्तों कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुई थी। अगला है कि सामाजिक विभेदों के बीच भी बेहतर तालमेल का उदाहरण है, इनमें से सभी हो जाएगा भारत, बेल्जियम, नीदरलैंड, ठीक है ना। भारत में सत्ता के वितरण के उद्देश्य से कितनी सूचियां बनाई गई है? तो तीन सूची बनाई गई है दोस्तों, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, ठीक है ना। अगला है कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष बना? तो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में बना था। अगला है दोस्तों कि सामाजिक विभेद के कारण बनते हैं धर्म, भाषा, इनमें से सभी हो जाएगा, ये सारे बनते हैं सामाजिक विभेद के कारण। अगला है कि इनमें संघात्मक, संघात्मक सरकार का उदाहरण नहीं है, मतलब कहा नहीं है, तो ब्रिटेन हो जाएगा option number B. Bharat, America, Australia में संघ सरकार का उदाहरण है, मतलब संघात्मक सरकार है। अगला है दोस्तों कि मुद्रा को संविधान की किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? तो केंद्र सूची के अंतर्गत रखा गया है दोस्तों मुद्रा को, जिसको हम लोग संघ सूची के नाम से भी जानते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन विस्तृत क्षेत्र को प्रभावित करने वाली आपदा है? तो देखिए दोस्तों विस्तृत क्षेत्र को प्रभावित करने वाली आपदा यहाँ पे भूकंप, ज्वालामुखी, बाढ़, ओजोन परत का क्षरण। ये देखो भूकंप तो एक विशिष्ट क्षेत्र में होता है दोस्तों, ज्वालामुखी भी कई कई क्षेत्रों में होता है, किन्हीं किन्हीं क्षेत्रों में, बाढ़ भी जहाँ पे पानी आता है वहीं पे बाढ़ आती है। लेकिन ओजोन परत का जो क्षरण है दोस्तों ये तो हर जगह होता है ना, तो इसलिए यहाँ पे सबसे प्रभावित करने वाली जो आपदा है वो ओजोन परत का क्षरण हो जाएगा, ठीक है ना। बाढ़ किस प्रकार की आपदा है तो प्राकृतिक हो जाएगा। हिमस्खलन से प्रभावित सबसे ज़्यादा राज्य जो है वो उत्तराखंड है, जहाँ पे हिमस्खलन होते रहते हैं, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों ये ऑब्जेक्टिव था जिसमें आप लोग को चालीस का जवाब देना था, ये आप लोग को यहाँ पे आ गया गैर वस्तुनिष्ठ प्रश्न, मतलब लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है ना। तो ये आप लोग को तीन प्रश्न पूछेंगे दो दो मार्क्स के, तो ये आप लोग को यहाँ पे देख लेना है। छः में से आपको सिर्फ और सिर्फ तीन का जवाब देना है, ठीक है ना। इसको थोड़ा अच्छे से आप लोग देख लो। अगला है दोस्तों भूगोल से, तो भूगोल से भी आपको तीन जवाब देना है जिसमें छः क्वेश्चन रहेंगे। संसाधन हुआ नहीं करते, बना करते स्पष्ट करें, ये महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था, ठीक है ना। संसाधन हुआ नहीं करते, इस सब पे आप लोग को थोड़ा सा लिख देना है। और बाकी जो है यहाँ पे जल प्रबंधन क्या है स्पष्ट करे, ठीक है ना। अब राजनीति शास्त्र में भी आप लोग को किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है चार प्रश्न में से, ठीक है ना। अगला है अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में किन्हीं दो का ही जवाब देना है चार क्वेश्चन में से, ये सारे आप लोग यहाँ से देख लो। आपदा प्रबंधन में भी सिर्फ दो का जवाब देना है चार में से। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है दोस्तों यहाँ पे टोटल आप लोगों को आठ रहेंगे, जिसमें आप लोग को सॉरी चार रहेंगे, जिसमें आप लोग को यहाँ पे जवाब देना है, ठीक है ना। अथवा अथवा करके है, टोटल आठ क्वेश्चन हो गए ना अथवा अथवा वाला में, ठीक है ना। तो टोटल आठ में से आप लोगों को यहाँ पे चार का जवाब देना है जो सोलह मार्क्स के रहते हैं। तो यही था दोस्तों आप लोग को शाब्दिक परीक्षा का सामाजिक विज्ञान का प्रश्न। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को सारे आंसर की पता चल गया होगा और इसी तरीके के आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चंस रहेंगे जिसका जवाब आप लोग को देना है, ठीक है। याद कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए हम लोग मिलते हैं मैथमेटिक्स के वीडियोज़ को लेकर, साइंस के वीडियोज़ को लेकर, इंग्लिश और संस्कृत का, हिंदी का, ठीक है। कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों आप लोगों का एग्जाम कब है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको टेलीग्राम का लिंक है और वेबसाइट का लिंक है, जुड़ जाना वहाँ पे सभी छात्र, ताकि आप लोग को पीडीएफ वहीं पे देखने को मिलेंगे और अपडेट भी मिलते रहेंगे आगे के एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है ना। और न्यूज़ जो भी न्यूज़ आते रहेंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।